श्री अश्टावक्र गीता अध्याय पहला वयोवृद्ध राजा जानगत बालक अश्टावक्र से पूझते हैं है प्रभु ज्यान की प्राप्ति कैसे होती है? उती कैसे प्राप्त होती है? वैराग्य कैसे प्राप्त किया जाता है? यह सब मुझे बताएं श्रियश्टावक्र उक्तर देते हैं यदि आप मुक्ति चाहते हैं तो अपनी मन से विशयों यानि वस्तुवों की उपभोग की इच्चा को वीश की तरह त्याग दीजिए ख्रमा, सरलता, दया, संदोश तता सत्य काम पुरुद की इस तरह सेवन कीजिए आप न पृत्वी हैं न जल न अक्नी न वायू अध्वा आकाश ही हैं बुक्ति के लिए इन तत्वों के साक्षि चैथन्य रूप आतमा को जादिए यदि आप स्मयम को इस शरीर से अलग करके जेतना में विश्राम करें तो ततका नहीं सुक, शाक्ति और बंधन मुत्त अवस्ता को प्राक्त होंगे आप ब्राम्हन आदी सभी जातियों अथ्वा ब्रम्हचर्य आदी सभी आश्रमों से परे हैं तथा आखों से दिखाई न पढ़ने वाले हैं आप निरलित निराकार और इस विश्व के साक्षी हैं ऐसा जानकर सुखी हो जाए धर्म अधर्म सुख दुख मन से जुड़े हैं सर्वव्यापक आप से नहीं न आप करने वाले हैं और न भोगने वाले हैं आप सदा मुक्त ही हैं आप समस्त विश्व के एक मात्र द्रष्टा हैं सदा मुक्त ही हैं आपका बंधन के बल इतना है कि आप द्रष्टा किसी और को समझते हैं अहंकार रूपी महासर्प के प्रभाब वश्प आप मैं करता हूँ ऐसा मान लेते हैं मैं करता नहीं हूँ इस विश्वास रूपी अम्रत को पीकर सुखी हो जाईए मैं एक विश्वास रूपी अगनी से घन अज्ञानवन को जला दे इस प्रकार शोक रहित होकर सुखी हो जाएं जहां ये विश्वरसी में सर्प की तरह अवास्त विक लगे उस आनंद परमानंद की अनुद्धी करके सुख से रहे स्वयको मुक्त मानने वाला मुक्त ही है और बद्ध मानने वाला बंधा हुआ ही है यह घावत सत्य ही है कि जैसी बुद्धी होती है वैसी ही गती होती है आत्मा साक्षी सर्वव्यापी पुर्ण एक मुक्त चेतन अक्रीय असंद इच्छारहित एवं शांत है भ्रमवशत ही यह संसारी प्रतित होती है और बरिवर्तनीय चेतन वो अद्वईत आत्मा का चितन करे और मैं के भ्रम रूपी आवास से बुक्त होकर भाईय विश्व की अपने अंदर ही भाबना करे हे पुत्र बहुत समय से आप ने शरीर हो इस भाब बंधन से मन दे हैं स्वयम को अनुभव कर ज्यान रूपी तल्वार से इस बंधन को काड़ कर सुखी हो जाए आप असंग, अक्री, स्वयम प्रकाशवान तखा सर्वता दोश भुक्त है आपका ध्यान द्वारा मन को शांत रखने का प्रयत नहीं बंधन है यह विश्व तुम्हारे द्वारा व्याप्त किया हुआ है वास्तर में तुमने इसे व्याप्त किया हुआ है तुम शुद्ध और ज्ञान स्वरूप हो, छोटेपन की भावना से ग्रस्त मत हो आप इच्छा रहित, विकार रहित, घन यानि ठोस, शीतलता के धाम अगाद गुद्धिमान है शांत होकर केवल जैतन्य की इच्छा वाले हुजाईए आकार को असत्य जानकर निराकार को ही चीर स्टाई मानिये इस तत्व को समझ लेने के बाब तुनह जन्म लेना संभवत नहीं है जिस प्रकार दरपण में प्रतिविम्मित रूट उसके अंदर भी है और बाहर भी उसी प्रकार इस शरीर के भीदर भी निवास करता है और उसके बाहर भी जिस प्रकार एक ही आकाश पात्र के भीदर और बाहर भ्याता है उसी प्रकार शाश्वत और सत्त परमात्मा समस्त प्राणियों में विद्यमान है अध्याय पहा समात अश्राकर कीमा अध्याय दूसरा राजा जनक दहते है आश्चर्य मैं निश्कनंग शांध प्रकृती से परे ज्ञान स्वनूप हूँ इतने समय तक मैं मोह से संदप्त किया गया जिस प्रकार मैं इस शरीर को प्रकाशित करता हूँ उसी प्रकार इस विश्व को भी अतह मैं यह समस्त विश्व ही हूँ अत्वा कुछ भी नहीं अब शरीर सहित इस विश्व को त्याग कर किसी पोशल द्वारा ही मेरे द्वारा प्रमात्मा का दर्शन किया जाता है जिस प्रकार पानी दहर फेन और बुलबुलो से प्रुतत नहीं है उसी प्रकार आत्मा भी स्वयम से निकले इस विश्व से अलग नहीं है जिस प्रकार विचार करने पर वस्त्र तंतु याणि धागा मात्र ही ग्यात होता है उसी प्रकार यह समस्त विश्व आत्मा मात्र ही है जिस प्रकार गन्ये के रस से बनी शक्कर उससे ही व्याप्त होती है उसी प्रकार यह विश्व मुझसे ही बना है और दिरंतर मुझसे ही व्याप्त है आत्मा अज्यानवश ही विश्व के रूप में दिखाई देती है आत्मा ज्यान होने पर यह विश्व दिखाई नहीं देता है रसी अज्यानवश सर्प जैसी दिखाई देती है रसी का ज्यान हो जाने पर सर्प दिखाई नहीं देता है प्रकाश मेरा स्वरूप है इसके अधिरिक्त मैं कुछ और नहीं हूँ वह प्रकाश जैसे इस विश्व को प्रकाशित करता है वैसे ही इस मैं भाव को भी आश्चर्य यह कल्पित विश्व ज्ञान से मुझ में दिखाई देता है जैसे सीप में चांदी रसी में सर्प और सूल किर्णों में पानी मुझसे उद्बन्न हुआ विश्व मुझ में ही विलीन हो जाता है जैसे खड़ा मिट्टी में लहर जल में और कड़ा सोने में विलीन हो जाता है आश्चर्य है मुझको नमस्कार है समस्त विश्व के नश्ट हो जाने पर भी जिसका विनाश नहीं होता जो तुरुन से ब्रह्मा तक सबका विनाश होने पर भी विद्यमान रहता है आश्चर्य है, मुझको नमस्कार है मैं एक हूँ, शरीर वाला होते हुए भी जो न कहीं जाता है और न कहीं आता है, और समस्त विश्व कूद आप्त करके इस्तित है आश्चर्य है, मुझको नमस्कार है जो कुशल है और जिसके समान कोई और नहीं है जिसने इस शरीर को बिनासपर्श करते हुए इस विश्व को अनादी काल से धारण किया हुआ है आश्चर्य है, मुझको नमस्कार है जिसका यह कुछ भी नहीं है पत्वा जो भी वानी और मन से समझ में आता है वह सब जिसका है ज्ञान, गेय और ज्ञाता यह तीनों वास्तव में नहीं है यह जो अज्ञान वश दिखाई देता है वह जिश्कलंग मैं ही हूँ दोईद सभी दुखों का ओल कारण है इसके अधिरिक्त कोई और आउशदी नहीं है कि यह सब जो दिखाई दे रहा है वह सब असत्य है मैं एक चैधन्य और निर्मल हूँ मैं केवल ज्ञान स्वलूप हूँ अज्ञान से ही मेरे द्वारा स्वयम में अन्यगुन कल्पित किये गए है ऐसा विचार करके मैं सनातन और कारण रहित रूप से स्थित हूँ न मुझे कोई बंधन है और न कोई मुक्ती का ब्रह्म मैं शांत और आश्रय रहित हूँ मुझपे स्थित यह विश्व भी वस्तुतह मुझमें स्थित है यह निश्चित है कि इस शरीर सहीत यह विश्व अस्तित्व हीन है केवल शुद्ध चैतन्या आत्मा काही अस्तित्व है हम इसमें क्या कल्पना की जाए शरीर, स्वरग, नरक, बंधन, मुक्ष और भय ये सब कल्पना मात्र ही है इनसे मुझे चैतन्य स्वरूप का क्या प्रयोजन है आश्चर्य की मैं लोगों के समूह में भी दूसरे को नहीं देखता हूँ वह भी निर्जन ही प्रतीव होता है अब मैं किस्से मुख लूँ न मैं शरीर हूँ, न यह शरीर ही मेरा है न मैं जीव हूँ, मैं चैतन्य हूँ मैं अंदर जीने की इच्छा ही मेरा बंधन थी आश्चर्य मुझानन्द महासागर में चित्वायों उठने पर ब्रह्मांद रूपी विजित्र तरग्य उपस्तित हो जाती है मुझानन्द महासागर में चित्वायों के शांत होने पर जीव रूपी वणिक का संसार रूपी जहाज जैसे दुर्भाग्य से नष्ट हो जाता है आश्चर्य मुझानन्द महासागर ने जीव रूपी नहरे उपन्न होती है मिलती है खेलती है और सुभाव से बुझ में प्रवेश कर जाती है अध्याय दूसरा समात्य अश्टाव क्रगीता अध्याव तीसरा अश्टावक्र कहते है आत्मा को अभिनाश्री और एक जान उस आत्म ज्ञान को प्राप्त कर किसी बुझ्धिमान व्यक्ती की उचीतन अर्जित करने में कैसे हो सकती है स्वयम को अज्ञान से भ्रममश्विशयों से लगाव हो जाता है जैसे सीप में चांधी का ब्रम होने पर उसमें लोम उत्पन हो जाता है सागर से लहरों के समान जिससे यह विश्व उत्पन होता है बह मैं ही हूँ जानकर तुम एक दीन के जैसे कैसे भाग सकते हो यह सुनकर भी की आत्मा शुद्ध चैथन्य और अध्यन्त सुन्दर है तुम कैसे जनेंद्रीय में आ सकते हो कर मलीनता को प्राप्त हो सकते हो सभी प्राणियों में स्वयम को और स्वयम में सब प्राणियों को जानने वाले मुनी में ममता की भावना का बने रहना आश्चर्य ही है एक ब्रम्भ का आश्चर्य लेने वाले और मोक्ष के अर्थ का ज्ञान रखने वाले का आमोद प्रमोद द्वारा उत्पन्न कावनाओं से विचलित होना आश्चर्य ही है अंत्समय के निकट पहुच जुके व्यक्ति का उत्पन्न ज्ञान के अमित्र काम की इच्छा रखना जिसको धार्ण करने में वह अध्यन्दा शक्त है आश्चर्य ही है इस लोक और परलोक से विरक्त निथ्य और अनिथ्य का ज्ञान रखने वाले और मोक्ष की कामना रखने वालों का मोक्ष से नर्ना आश्चर्य ही है सदा केवला आत्मा का दर्शन करने वाले बुद्धिवान व्यक्ति भोजन कराने पर या पीड़ित करने पर न प्रसंद होते है और न को नहीं करते है अपने कार्यशील शरीर को दूसरों के शरीरों की तरह देखने वाले महापुरुशों को प्रशंसा या निन्दा कैसे विचलित कर सकती है समस्त जिग्यासाओं से रहित इस विश्व को माया में कल्पित देखने वाले स्थीर प्रज्यावाले व्यक्ति को आसन्न मुर्त्यू भी कैसे भयवीद कर सकता है निराशावे भी समस्त इच्चाओं से रहित स्वयम के ज्यान से प्रसन्न महात्मा की तुलना किस्से की जा सकती है स्वभाव से ही विश्व को दुश्यवान जानो इसका कुछ भी अस्तित्व नहीं है यह ग्रहन करने योग्य है और यह त्यागने योग्य देखने वाला स्तीर प्रज्या योक्त व्यक्ति चा देखता है विश्यो की आंतरीक आसकती का त्याग करने वाले संदेह से पने बिना किसी इच्छा वाले व्यक्ति को स्वतः आने वाले भोग न दुखी कर सकते हैं और न सुखी अध्यायती सरा समाप्त अश्टावक्रगेता अध्याय चौता स्वयम को जानने वाला वुद्धिमान व्यक्ति इस संसार की परस्तितियों को खेल की द्रहन लेता है उसकी संसारिक परस्तितियों का बोज यानि दबाव लेने वाले मुहित व्यक्ति के साथ बिल्कुल भी समानता नहीं है जिस पद की इंद्रानी समी रेवता इच्छा रगते है उस पद में स्तिद होकर भी योगी हर्षन ही करता है उस ब्रह्म्ह को जानने वाले के अंतक करण से फुट्ने और पाप का स्पर्श नहीं होता है जिस प्रकार आकाश में दिखने वाले दोवें से आकाश का सैयोग नहीं होता है जिस महाबुरुषने स्वयम को ही इस समस्त जगत के रूप में जान लिया है उसके स्विच्छा से वर्तमान में रहने को भोगने की सामर्थ्य किसमे है ब्रह्मा से तुरन तक चारो प्रकार के प्राणियों में गेवल आत्म ज्यानी ही इच्छा और अनिच्छा का प्रिद्याग कर्दी में समर्था आत्मा को एक और जगत का ही श्वर कोई कोई ही जानता है जो इसा जान जाता है उस को किसी से भी किसी प्रकार का भै नहीं रहता है तुमारा किसी से भी संयोग नहीं है तुम शुद्ध हों तुम क्या त्याकना चाहते हो इस अवास्त विग सम्निलन को समाप्न करके ब्रह्मख से योग यानि एक रूपता को प्राप्त करो जिस प्रकार समुद्र से बुलबुले उत्पन्न होते है उसी प्रकार विश्व एक आत्मा से ही उत्पन्न होता है यह जानकर ब्रम्ह से योग यानि एक रूपता को प्राप्त करो यद्यपी यह विश्वा आखों से दिकाई देता है परंतु अववास्त वीख है विशुद्ध तुम्ने इस विश्व का अस्तित्व उसी प्रकार नहीं है जिस प्रकार कल्पित सर्पकारसी में यह जानकर ब्रम्ह से एक रूपता को प्राप्त करो स्वयम को सुग और दुख में समान पूर्ण आशा और इराशाने समान जीवन और मृत्यों में समान सत्य जानकर ब्रम्ह से एक रूपता को प्राप्त करो अध्याय पांचवा समाप्त अश्टावक्र गीता श्रश्राध्याए अश्टावक्र कहते हैं आकाश के समान में अनन्द हो और यह जगत गड़े के समान महत्वहीन है यह क्यान है इसका ना त्याग करना है और न ग्रहन बस इसके साथ एक उप होना है मैं महासागर के समान हूँ और यह दुश्यमान संसार लहरों के समान यह ज्ञान है इसका न त्याग करना है और न ग्रहन बस इसके साथ एक रूप होना है यह विश्व मुझ में वैसे ही कल्पित है जैसे जी सीप में चांदी यह ज्ञान है इसका न त्याग करना है और न ग्रहन बस इसके साथ एक हूप होना है मैं समस्त प्राणियों में हूँ जैसे सभी प्राणी मुझ में है यह ज्ञान है इसका न त्याग करना है और न ग्रहन बस इसके साथ एक हूप होना है अध्याय शश्ट समात अश्टावक्र गीता अध्याय सब्तम राजा जनक कहते है मुझ अनंत महासागर में विश्वरूपी जहाज अपनी अन्त वायों से इधर उढ़र भूमता है पर इससे मुझ में विक्षोब नहीं होता है मुझानन्त महासागर में विश्व उपी लहरे माया से स्वयंगी उतित और अस्त होती रहती है इससे मुझ में भुद्धी या ख्षती नहीं होती है मुझानन्त महासागर में विश्व एक अवास्त विक्ता यानि स्वपन है मैं अती शांत और निराकार रूप से स्थित हूँ उस अनंत और निरंजन अवस्ता में न मैं का भाव है और न कोई अन्य भाव ही इस प्रकार असत बिना किसी इच्छा के और शांत रूप से मैं स्थित हूँ आश्चर्य मैं शुद्ध चैतन्य हूँ और यह जगत असत्य जादू के समान है इस प्रकार मुझ में कहां और कैसे अच्छे यानि उपयोगी और बुरे यानि अनुपयोगी की गल्पना अध्याय सत्तम समाप्त अश्टावक्र गीता अध्याय अश्टम स्रियश्टावक्र गहते है तब बंधन है जब मन इच्छा करता है शोक करता है कुछ प्याग करता है कुछ ग्रहन करता है कभी प्रसन होता है या कभी क्रोधित होता है तब मुक्ती है जब मन इच्छा नहीं करता है शोक नहीं करता है त्याग नहीं करता है, ग्रहन नहीं करता है, प्रसन्न नहीं होता है, या प्रोधित नहीं होता है तब बंधन है जब मन किसी भी दुश्यमान बस्तू में आसकता है जब तक मैं या मेरा का भाव है तब तक बंधन है जब मैं या मेरा का भाव नहीं है तब बुक्ती है यह जानकर न कुछ त्याग करो और न कुछ ग्रहन ही करो अश्टम अध्याय समाप्त अश्टावक्र गीता दवम अध्याय अश्टावक्र कहते है यह कार्य करने योग्य है अथ्वा न करने योग्य और ऐसे ही अन्यद्वन्द्व कब और किसकी शांत हुए है ऐसा विचार करके विरत हो जाओ प्यागवान बनो ऐसे किसी नियम का पालन न करने बाले बनो ऐ पुत्र इस संसार की वर्थ चेष्टा को देख कर किसी धन्य पुरुष की ही जीने की इच्छा भोगों के उपभोग की इच्छा और भोजन की इच्छा शांत हो पाती है यह सब अनित्य हैं तीन प्रकार के कष्टो यानि दैहिक द्रीविक और भोटिक सेघिरा है सारहीन है निन्दनीय है प्याग करने योग्य है ऐसा अनिश्टित करके ही शांती प्राप्त हो दिये है ऐसा कौन सा समय अथ्वा उम्र है जब मनुष्य के संशय नहीं रहे है अतह संशयों की अपेक्षा करके अनायास सिद्धी को प्राप्त कर महर्शियों साधों और योगियों के विभिन्नमतों को देखकर कौन मनुष्य वैराग्यवान होकर शांत नहीं हो जाएगा चैथन्य का साक्षात ज्ञान प्राप्त करके कौन वैराग्य और समता से युक्त कौन गुरु जन्म और भृत्यू के बंधन से तार नहीं देगा तप्त्वों के विकार को वास्त्व में उनकी मात्रा के परिवर्दन के रूप में देखूं ऐसा देखते ही उसी ख्षन तुम बंधन से मुक्त होकर अपने स्वरूप में सित हो जाओ दे इच्छा ही संसार है ऐसा जानकर सबका त्याग कर दो उस त्याग से इच्छाओं का त्याग हो जाएगा और तुमारी यथा रूप अपने स्वरूप में स्तिधी हो जाएगी अध्याय नवम समात्र अश्टावक्र गीता दशम अध्याई स्रिष्टावक्र कहते हैं कामना और अनर्थों के समोह धन रूपी शत्रूओं को त्याग दो इन दोनों के त्याग रूपी धर्म से लुक होकर सर्वत्र विरक्त याणि उदासीन हो जाओ वित्र, जमीन, कुशागार, पत्नी और अन्य संपत्यों को स्वप्न की माया के समान तीन या पाँच दिनों में नश्ट होने वाला देखो जहां जहां आसकती हो उसको ही संसार जानो इस प्रकार परिपक्क वईराग्य के आश्रे में तुरुष्णा रहित होकर सुखी हो जाओ तुरुष्णा यानि कामना मात्र ही स्वयम का बंदन है उसके नाश को मोख्ष कहा जाता है संसार में अनासक्ती से ही निरंदरानन्द की प्राप्ति होती है तुम एक अध्वितिय चेतन और शुद्ध हो तथा यह विश्व अचेतन और असत्य है तुम में अज्ञान का लेश मात्र भी नहीं है और जानने की इच्छा भी नहीं है पूर्वजन्मों में बहुत बार तुमारे राज्य, पुत्र, स्त्री, शरीर और सुखों का तुमारी आसकती होने पर भी नाश हो चुगा है तर्याप्त धन, बिच्छाओं और शुवगर्मों द्वारा भी इस संसार रूपी बाया से मन को शान्थी नहीं मिली कितने जन्मों में शरीर, मन और वानी से दुख के कारण कर्मों को तुमने नहीं किया अब उनसे उपरत याणी गरक्त हो जाओ अध्याय दशं समात्य अष्टावक्र गीता अध्याय ज्यारःवा श्री अष्टावक्र कहते है भाव यानि सुरुष्टी, स्थिती और अभाव यानि प्रलय, मृत्यू रूपी विकार स्वाभावी कहे ऐसा निश्चत रूप से जानने माला विकार रहित, दुख रहित होकर सुख पुरुमक्र शान्ती को प्राप्त हो जाता है इश्वर सबका सुरुष्टा है, कोई हंज नहीं ऐसा निश्चत रूप से जानने बाले की सभी अंधरीक इच्चाओं का नाशक हो जाता है वह शान्त पुरुष सर्वत्र आसक्ती रहित हो जाता है संपत्ती यानि सुख और विपत्ती यानि दुख का समय प्रारप्धवश यानि पुर्वकृत करवों के अनुसार है ऐसा निश्चत रूप से इचानने बाला, संतोश और निरंतर सैयमीद हिंद्रियों से युगत हो जाता है वह न इच्चा करता है और न शूप सुख दुख और जन्म मृत्यू प्रारप्धवश यानि पुर्वकृत करवों के अनुसार है ऐसा निश्चत रूप से जानने बाला, फल की इचानने बाला, स्रलता से कर्म करते वे भी अनसे लित्त नहीं होता है चिन्ता से ही दुख उट्पन न होते है, किसी अन्यकारण से नहीं ऐसा निश्चत रूप से जानने बाला, चिन्ता से रहित होकर सुखी, शान्त और सभी इच्चावों से मुक्त हो जाता है न मैं यह शरीर हूँ और न यह शरीर मेरा है, मैं ज्ञानस रूप हो, ऐसा निश्चत रूप से जानने बाला, जिवन मुक्ती को प्राप्त करता है वह किये हुए, यानि भूदकाल, और न किये हुए, यानि भविश्य के कर्मों का स्मर्ण नहीं करता है त्रण से लेकर ब्रह्मादग, सब कुछ मैं ही हूँ, ऐसा निश्चत रूप से जानने बाला, विकल्प, यानि कामना रहित, पवित्र, शांत, और प्राप्त, वप्राप्त से आसती रहित हो जाता है अनेक आश्चर्यों से युद्य विश्व, अस्तित्व ही नहें, ऐसा निश्चत रूप से जानने बाला, इज्छा रहित, और शुद्ध अस्तित्व हो जाता है, वह अपार शांती को प्राप्त करता है अध्याय ग्यारवा समाप्त अश्टावक्र जीना, अध्याय बारवा श्री जनक कहते है पहले में शारीरिक कर्मों से निरबेक्ष यानि उदासीन हुआ, फिर वानी से निरबेक्ष यानि उदासीन हुआ शब्द आधी विशयों में आसकती रहित होकर और आत्मा की दुष्णी का विशय न होने के कारण मैं निश्चल और एगाग्र विधय से अपनी स्वरूप में श्तित हुआ अध्यास यानि असत्य ज्यान आधि अस्वामान्य स्थितियों और समाधी को एक नियम के समान देखती हुए मैं अपने स्वरूप में स्थित हुआ ए ब्रह्म्भ को जानने वाले त्याज यानि छोडने योग्य और संग्रहणी से दूर होकर और सुक दुख्ध के अभाव में मैं अपने स्वरूप में स्थित हुआ आश्रम अनाश्रम ध्यान और मदद्वारा स्विक्रत और इशिद्ध नियमों को देख करमें अपने स्वरूप में स्थित हुआ करमों के अनुष्ठा नरूपी अज्ञान से लिगृत होकर और तत्व को सम्य गृत से जानकर मैं अपने स्वरूप में स्थित हुआ वचित्य के संबंध में विचार करते हुए भी विचार पर ही चिंदन किया जाता है अतह उस विचार का भी परित्याग गरके में अपनी सुलूप में स्थित्व हूँ जो इस प्रकार से आचरन करता है वह कुरुतार्थ हो जाता है जिसका इस प्रकार का स्वभाव है वह कुरुतार्थ हो जाता है अध्याय बारहवा स्वाप्त अश्टावक्तर गीता अध्याय तेरहवा श्री जनक कहते है तो किंचन यानि कुछ अपना न होने की सहजता केवल कौपीन पहनने पर भी मुश्किल से प्राप्त होती है अतह त्याग और संग्रह की प्रवृत्तियों को छोण कर सभी स्थितियों में मैं सुखपुर्व क विद्यमान शारिरिक दुख भी कहा है वानी के दुख भी कहा है वहामन भी कहा है किए वे किसी भी काल्य का बस्तुदह कोई अस्थित्व नहीं है ऐसा तत्व पुर्वक बिचार करके जब जो भी करत वे है उसको करती हुए सभी स्थित्व में मैं सुक्त पुर्वक बिद्यमान हूं शरीर भाव में स्तिवयोगियों के लिए गर्म और वगर्म रूपी बंधनकारी भाव होते हैं पर संयोग और वियोग की प्रवृत्यों को छोड़कर सरीस्तितियों में मैं सुखपुर्वक बिद्यमान हूँ विश्राम, गती, शयन, बैठने, चल्ले और सप्न में पस्तुतह मेरे लाग और हानी नहीं है अतहा सवी स्तितियों में मैं सुखपुर्वक बिद्यमान हूँ सोने में मेरी हानी नहीं है और वुद्योग अथवा अनुद्योग में मेरा लाग नहीं है अतहा हर्श और शोख की प्रवृत्यों को छोड़कर सवी स्तितियों में मैं सुखपुर्वक बिद्यमान हूँ सुख, दुख, आदी स्तितियों के क्रम से आने के नियम पर बार बार विचार करके शुख और अशुभ की प्रवुर्तियों को छोड़ कर सभी स्थितियों में मैं सुख पुर्वक विद्यवान हूँ अध्याय तेरहवा समाप्त अश्टावक्रगीता अध्याय चोदहवा स्री जनक कहते है जो स्वभाव से ही विटार शुन्य है और शायद ही कभी कोई इच्छा करता है वह पुर्वस्मृतियों से उसी प्रकार मुक्त हो जाता है जैसे की नींद से जागा हुआ व्यक्ति अपने सपनों से जब मैं कोई इच्छा नहीं करता तब मुझे धन, मित्रो, विशयो, शास्त्रो और विज्ञान से क्या प्रयोजन है साक्षी पुरुष रूपी प्रमात्मा या इश्वर को जान कर मैं बंधन और मोक्ष से निरपेक्ष हो गया हूँ और मुझे मोक्ष की जिन्दा भी नहीं है आंदरिक इच्छा ओसे रहित बाईयरूप में चिन्दा रहित आचरण वाले प्रायहां मत्तप पुरुष जैसे ही दिखने वाले प्रकाशित पुरुष अपने जैसे प्रकाशित पुरुषो द्वारा ही पहचाने जा सकते है अध्याय चोदहवा समाप्त अश्टावक्र गीता अध्याय पंद्रवा से अश्टावक्र कहते है सात्विक बुद्धी से युक्त मजुष्य साधारन प्रकार के उपतेश से भी कृत कृत्य हो जाता है परन्तु ऐसा न होने पर आजीवन जिग्यासु होने पर भी परब्रम्म का यथार्थ ज्यान नहीं होता है विशयो से वदासीन होना मोक्ष है और विशयो में रसलेना बंधन है ऐसा जान अगर तुम्हारी जैसी इच्छा हो वैसा ही करो वाणी, बुद्धी और कर्मों से महान कार्य करने वाले मनुश्यों को तत्व ज्यान, शांद, स्तब्द और कर्मन करने वाला बना देता है अतह सुक की चारकने वाले इसका त्याग कर देते हैं न तुम शरीर हो और न यह शरीर तुम्हारा है नहीं तुम भोगने वाले अत्वा करने वाले हो तुम चैतन्य रूप हो शाश्वत साक्षी हो इच्छा रहित हो अतह सुख पुरवकर हो राग यानि प्रियता और द्वेश यानि अप्रियता मन के धर्म है और तुम किसी भी प्रकार से मन नहीं हो तुम कामना रहित हो ज्यान स्वरूप हो विकार रहित हो अतह सुख पुरवकर हो समस्त प्राणियों को स्वयम में और स्वयम को स्वी प्राणियों में स्थित जान अगर अहंकार और आसक्ती से रहित होकर तुम सुखी हो जाओ इस विश्व की उत्पत्ती तुमसे उसी प्रकार होती है जैसे की समुद्र से लहरो की इसमें संदेह नहीं है तुम चैतन्यस्वरूप हो अता चिंदा रहित हो जाओ हे प्रिय इस अनुभव पर निष्टा रखो इस पर श्रद्धा रखो इस अनुभव की सथ्यता के संबंध में मोहित मत हो तुम ज्ञानस्वरूप हो तुम प्रकृती से परे और आत्मस्वरूप भगवान हो गुणों से निर्मित यह शरीर स्थिती, जन्म और मरण को प्राप्त होता है आत्मा ना आती है और नहीं जाती है अत्ह तुम क्यों शौक करते हो यह शरीर सुरुष्णी के अंद तक रहे अत्वा आज ही नाश को प्राप्त हो जाए तुम तो चैतन्य स्वरूप हो इससे तुम्हारी क्याहानी या लाभ है अनन्त महा समुद्र रूप तुम में लहर रूप यह विश्व स्वभाव से ही उदय और अस्त को प्राप्त होता है इसमें तुम्हारी क्या वृद्धी या ख्षती है हे प्रिय तुम केवल चैथन्य रूप हो और यह विश्व तुमसे अलग नहीं है अता किसी की किसी से स्रिष्टत या निम्नता की कलपना किस प्रकार गी जा सकती है इस अव्यय, शांत, चैथन्य, निर्मल आकाश में तुम अकेले ही हो हताह तुम्हें जन्म, कर्म और अहंकार की कलपना किस प्रकार की जा सकती है तुम एक होते हुए भी अनेक रूप में प्रतिविन्मित हो कर दिखाई देते हो क्या स्वर्ण, गंगन, वाजुबंद और पायन से अलग दिखाई देता है यह मैं हो और यह मैं नहीं हो इस प्रकार के बेद को प्याग दो सबकुछ आत्मस्वरूप तुम ही हो ऐसा निश्चय करके और गोई संकल्पना करते हुए सुखी हो जाओ अज्ञान वश तुम ही यह विश्व हो पर ज्ञान गुष्टी से देखने पर केवल एक तुम ही हो तुमसे अलग कोई दूसरा संसारी या असंसारी किसी भी प्रकार से नहीं है यह विश्व केवल भ्रम यानि स्वप्न की तरह असत्य है और कुछ भी नहीं ऐसा निश्चय करू इच्छा और चेश्टा रहित हुए बिना कोई भी शान्ती को प्राक्त नहीं हो पारे यह कही भवसागर था है और रहेगा तुम्ने न मोक्ष है और न बंधन आप्त काम होकर सुख से विचरण करू ए चैतन्य रूप भादी भादी के संकल्पों और विकल्पों से अपने चित्त को शान्त मत करू शान्त होकर अपने आनंद रूप में सुख से स्तिक हो जाओ सभी स्तानों से अपने ध्यान को हटा लो और अपने रुधय में कोई विचार न करो तुम आत्मरूप हो और मुक्त ही हो इसमें विचार करने की क्या अवशक्ता है अध्याय पंद्रहवा सवाप्त अष्टावक्रगीता अध्याय सोलहवा स्रिय अष्टावक्रगाते हैं हे प्रिय विद्वानों से सुनकर अथ्वा बहुत शास्त्रों के पढ़ने से तुमारी आत्मस वरूप में बैसी स्तिती नहीं होगी जैसे कि सब कुछ उजित अरिती से भूल जाने से कर्म भोग करो ये समाधी में रहो पर चुकि तुम विद्वान हो अधह तुम्हें चित्त की सभी आशाओगो शान्त करना त्यंद आनंद ब्रद होगा प्रयद्ण से ही सभी दुकी है पर कोई इसे डानता नहीं है इस निश्पाप उपदेश से ही भाग्यवान व्यक्ति सभी वृत्यों से रहिब हो जाते हैं जिसको पलकों का खोलना और बंद करना भी कार्य लगता है उस बरमालसी के लिए ही सुक है अन्य किसी के लिए किसी भी प्रकार से नहीं यह करना चाहिए और यह नहीं जब मन इस प्रकार के द्वंगों से नुट्ध हो जाता है तब उसको धर्म, अर्थ, काम और मुक्ष की अपिक्षा याणी इच्छा नहीं रहती न विशयों से त्वेश करने माला विरत्त नहीं विशयों में आसत रागवान वह तो निश्चय ही विशयों के ग्रहन और त्याग से भी ही नहें जब तक विशयों के ग्रहन और त्याग की कामना रहती है तब तक संसार रूपी वुक्ष का अंकुर विध्यमान है अतहा विचारही अवस्ता का आश्रह लोग प्रव्रत्ती से आसत्ती और निवृत्ती से द्वेशों कन्न होता है अतहा बुद्धिमान पालक के समान निलग्वंद्व होकर स्तित रहो विशय में आसत्त गुरुष दुख से बचने के ये संसार का त्यार करना चाहता है पर वह विरत्त ही सुखी है जो उन दुखों में भी खेद नहीं करता है जो बोक्ष भी चाहता है और इस शरीर में आसत्ती भी रखता है वह न ज्यानी है और न योगी बल्कि केवल दुख को प्राप्त करने बादा है यदि तुम्हारे उपदेशकत साक्षाप, शिव, विश्व या ब्रह्मा भी हो तो भी सब कुछ विस्मर न किये बिना तुम आत्मस्वरुप को प्राप्त महीं होगे अध्याय सोलहवा समाप्त अश्टावक्र गीता अध्याय सत्रहवा उन्होंने ज्ञान और योग काफल ब्राप्त कर लिया है जो सदासंतष्ट, शुद्ध इंद्रियों वाले और एकांत में रमने वाले है तत्व को जानने बाला कभी भी किसी बात से इस संसार में दुख्यी नहीं होता है क्योंकि उसका एक ब्रह्म से ही यह संपुर्ण विश्व पुर्ण तह व्याप्त है अपनी आत्मा में रमन करने वाला किसी विशय को प्राप्त करके हर्शित नहीं होता जैसे कि सलाई के पत्तों से प्रेम करने वाला हाती नीम के पत्तों को पाकर हर्शन ही करता है जिसकी प्राप्त हो चुके भोगों में आसकती नहीं है और नप्राप्त होए भोगों की इच्छा नहीं है ऐसा व्यक्ति इस संसार में दुरलब है इस संसार में संसारिक भोगों की इच्छावाले भी देखे जाते हैं और मोक्ष की इच्छावाले भी पर इन दोनों इच्छाओं से रहिद महा पुरुष का मिलन दुरलब है धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, जीवन और मुठ्यू में उपयोगिता और अनुपयोगिता की समता किसी महात्मा में ही होती है ना विश्व के लीन होने की इच्छा और नहीं इसकी स्थिती से द्वेश जैसे जीवन हैं उसी में आनन्दित और कुरुट कुरुट रहते हैं इस ज्ञान से कुरुटार्त होकर बुद्धी कु अंत्रहीत यानि विलीन करके देगते हुए, सुनते हुए, स्पर्ष करते हुए, सुंगते हुए, और खाते हुए, सुकपुर्पकरते द्रुष्टी को शुन्य और अस्तीर हिंद्रियों की चेश्टा को नश्ट करके इस अशक्त संसार रूपी सागर से न दो आसकती रखते हैं और नहीं विरक्ती न जगता ही है, और न सोता ही है, नहीं आखे खोलता या बंद करता है, अहां कुस परमावस्ता में कोई मुक्त चेतना वाला विर्ला ही रहता है सदा स्वयम्मे स्थित सर्वत्र स्वच्च प्रयोजन वाला समस्त वासराओ से मुक्त, मुक्त पुरुष सर्वत्र सुशोवित होता है देखते हुए, सुनते हुए, स्पर्ष करते हुए, सुंघते हुए, खाते हुए, लेते हुए, बोलते हुए, चलते हुए, इच्छा करते हुए, और इच्छाना करते हुए, ऐसा महात्मा मुक्त ही है ना निन्दा करता है और न ब्रशनसा करता है न लेता है न देता है इन सबने अना सत्त वह सब प्रकार से बुप्त है अनुराग युक्त स्त्रियों को देखकर अथवा मृत्यों को उपस्तित देखकर विचलित ना होने बाला स्वयम्य इस्तितवह महात्मा मुप्त ही है धीर पुरुष सुख में, दुख में, पुरुष में, नारी में, संपत्ती में और विपत्ती में अंदर न देखता अलवा सर्वत्र समदर्शी होता है क्षीण संसार बाले पुरुष में, ना हिंसा और ना करुणा, ना गर्व और ना दीनता, ना आश्चर्य और ना ख्षोब ही होते है मुक्त पुरुष न तो विशयों से ग्वेश करता है और ना आसत्ती ही, पता है उनकी प्राप्ती और वप्राप्ती में सदा समान मनवाला रहता है संदेह और समाथान एवं हीत और अहित की कल्पना से परे शुन्य चित्त वाला पुरुष कई वल्य में ही स्थित रहता है ममता रहित अहंकार रहित और दुर्ष जगत के अस्तित रहित वोई के लिश्चय वाला सभी च्छाओ से रहित करता हुआ दी कुछ नहीं करता कोई भी मन की मोह, स्वप्न और जड़ता से रहित प्रकाशित अवस्ता को प्राप्त कर मन की च्छाओ से रहित हो जाए अध्याय सत्रहवा समाप्त अश्टावक्र निता अध्याय अठ्रहवा से अश्टावक्र कहते हैं जिस बोधका उदय होने पर जागने पर स्वप्न की समान भ्रम की निवृत्ती हो जाती है उस एकयों सुखस्वनूब शांत प्रकाशबों नमस्तार है जगत के सबी पधार्थों को प्राप्त करके पुई बहुत से भोग प्राप्त कर सकता है पर उन समका आंतरी वत्याग कीए बिना सुखी नहीं हो सकता जिसका मन यह कर्टव्य है और यह कर्टव्य आदी दुखों की तिव्रज्वाना से जुलस रहा है उसे भला करमत्यागरू पेशांती की अंबुल अधारा का सेवन किये बिना सुखकी प्राप्ति कैसे हो सकती है यह संसार केवल एक भावना मात्र है प्रमार्त तहा कुछ भी नहीं है भाव और अभाव के रूप में सुखाव तहा स्थित्पदार्थों का कभी अभाव नहीं हो सकता आत्मा न तो धूर है और न पास वह तो प्राप्त ही है तुम स्वयम ही हो उस भी न विकल्ब है न प्रयत्म न विकार और न मल ही अज्ञान मात्र की दिवृत्ती और स्वरूप का अज्ञान होते ही दुष्टी का आवरण भग हो जाता है और तत्व को जानने वाला शोब से रहित होकर शोभायमान हो जाता है सब कुछ कल्पना मात्र है और आत्मा नित्य मुक्त है धीर पुश किस अठ्य को जानकर फिर मालक के समान क्या अभ्यास करे आत्मा ही ब्रह्म है और भाव अभाव कल्पित है ऐसा निश्टय हो जाने पर निश्काम ज्याने फिर क्या जाने क्या कहे और क्या करे सब आत्मा ही है ऐसा निश्टय करके जो चूप हो गया है उस पुरुश के लिए यह मैं हूँ यह मैं नहीं हूँ आदिक बनाए भी शान्त हो जाती है अपने स्वरूब में इस्तित्पों कर शान्त हुए तत्व ज्यानी के लिए न विक्षेब है और न एकागरता न ज्यान है और न अज्यान न सुख है और न दुख है जो योगी स्वफाव से ही विकल्प रहित है उसके लिए अपने राज्य में या विक्षा में रावहानी में भीड में या सुने जंगल में कोई अंतर नहीं है यह कर्णिया और यह कार्यों शेश है इन द्वंदों से नो मुक्त है उसके लिए धर्म कहां कर्म कहां अर्थ कहां और विक कहां जीवन मुक्त योगी का नतों कुछ कर्तम्य है और नहीं उसके रदय में कोई अंतरा गए जैसे भी जीवन बीत जाए वैसे ही उसकी स्तिती है जो महात्मा सभी संकल्पों की सीमा पर विश्राम कर रहा है इसके लिए भूह कहां संसार कहां ध्यान कहां और भुक्ती भी कहां जिसने इस संसार को वास्तम में देखा हो वह कहें कि यह नहीं है जो कामना रही तहे वह तो इसको देखते हुए भी नहीं देखता जिसने अपने से भिन्द पर ब्रह्म को देखा हो वह चिंद में किया करें कि वह ब्रह्म मैं हो पर जिसे कुछ दूसरा दिखाई नहीं देता वह निश्चिंद क्या विचार करें जिसने अपने स्वरूप में कभी कोई विक्षेप देखा हो वह उसको रोकिए तत्व को जानने वाले का विक्षेप कभी होता ही नहीं है किसी साध्य के विना वह क्या करें तत्वग्य दोग सांसारिक लोगों से उल्टा ही होता है वह सामान्य लोगों जैसा में भार करता हुआ ली अपने सुलूप में न समाधी देखता है न विक्षेप और न रयहीं तत्वग्य भाव और अभाव से रहित दृत्त और कामना रहित होता है लोकिक दुष्टी से कुछ उल्टा सीधा करते हुए भी मह कुछ भी नहीं करता तत्वध्यका प्रवृत्ति या निवृत्ति का ग्राग्र नहीं होता है जब जो सामने आ जाता है तब उसे करके वह आनंद से रहता है ज्यानी कामना आश्रयत और परतंत्रता आदी के बंदनों से सर्वथा मुक्त होता है प्रारब्धरूपी वायू के वेग से उसका शरीर उसी प्रकार गतिशीर रहता है जैसे वायू के वेग से सुखा पत्ता जो संसार से मुक्त है वह न कभी हर्ष करता है और न विशाद उसका मन सदाशीतल रहता है और वह विदेह के समान सुशोवित होता है जिसका अंतरम नशीतन और स्वच्च है जो आत्मा में ही रमन करता है उस धीर पुरुष की न तो किसी प्याग की इंचा बोती है और न कुछ पानी की आशा जिसे धीर पुरुष का चित्त स्वभाव से ही निर्विशय है वह साधारण मनुष्य के समान प्रारण ध्यमश बहुत से कान्य करता है पर उसका उसे न तो मान होता है और न अपमा नहीं यह कर्म शरीर नहीं किया है मैंने नहीं मैं तो शुद्ध स्वरू को हूँ इस प्रकार जिसने निश्चय कर लिया है वह गर्म करता हुआ भी नहीं करता है सुखी और श्रीमान जीवन मुक्त विशई के समान कार्य करता है परंदु विशई नहीं होता है वह दो सांसारी कार्य करता हुआ वी शोपा को प्राप्तभ होता है जो धीर पुरुष अनिक विचारों से ठब कर अपने सुरूप में विश्राम पा चुका है वह न गल्पना करता है न जानता है न सुनता है और न देखता ही है ऐसा ज्यानी समाधी में आग्रह न होने के कारण मुक्षू नहीं और विख्षे बना होने के कारण विशई नहीं है मेरे अतिरिक पर जो कुछ भी दीक रहा है वह सब कल्पित ही है ऐसा निश्चे करके सब को देखता हुआ वह ब्रग्म ही है जिसके अंदक करण में अहंकार विद्यमान है वह देखने में गर्म न करे तो ही करता है पर जो धीर पुरुष निरहकार है वह सब कुछ करते हैं में भी गर्म नहीं करता है मुक्त पूश के चित्त में न उद्वेग है न संदोश है और न कर्पुत्व का विमान ही है उसके चित्त में न आशा है न संदेग है ऐसा चित्त ही सुशोबित होता है जीवन मुक्त का चित्त ध्यान से वीरत होने के लिए और विभार करने की चेश्टा नहीं करता है प्रवह ध्यान से विरत भी होता है और व्यवहार भी करता है। अविवेकी पुर्ष यथार्थ तत्व कावरनन सुनकर और अधिक वोह को प्राप्त होता है या संकुचित हो जाता है। कभी-कभी तो कुछ बुद्धिमान भी उसी अविवेकी के समान में वहार करने लगते है। बूढ़ पुरुष बार-बार यानि चित्त की एकाग्रता और निरोध का अधियास करते है। धीर पुरुष सुशुत के समान अपने सुआप में स्थिनहते हुए, कुझ भी गत्तं व्यगुप से नहीं करते। बोड़ पुरुष प्रयत्न से या प्रयत्न के प्याग से शांती प्राप्त नहीं करता पर प्रज्यावान पुरुष तत्व के निश्य मात्र से शांती प्राप्त कर लेता है आत्मा के संबंद में जो लोग अभ्यास में लग रहे हैं वे अपने शुद्ध, मुद्ध, प्रीय, पुर्ण, निश्प्रपंच और निरामय ब्रह्मस रूपपो नहीं जानते अज्ञानी मनुष्य कर्म रूपी अध्यास से भुक्ति नहीं पा सकता और ज्ञानी कर्म रहित होने पर भी केवल ज्ञान ज्ञान से भुक्ति प्राप्त कर लेता है अज्ञानी को ब्रह्म का सक्षामकार नहीं हो सकता क्योंकि वह ब्रह्म होना चाहता है ज्ञानी पुरुष्य इच्छा न करने पर भी पर ब्रह्म बोड स्वरूप में रहता है अज्यानी मिराधार आग्रहों में बढ़कर संसार का पोशन करते रहते हैं ज्यानी उने सभी अनर्थों की जड़ इस संसार की सत्ता का ही पुर्णनाश कर गिया है अज्यानी शांती नहीं प्राप्त कर सकता क्योंकि वह शांत होने की इच्छा से ग्रस्त है ज्यानी पुरुष तद्वका द्रुणनिष्ट करके सदई वशांत जित्त ही रहता है अज्यानी को आत्म साक्षात कार कैसे हो सकता है जब वह दृष्यपदार्टों के आश्रई को सिकार करता है ज्यानी पुरुष्टों वे हैं जो दुष्य बदात्यों को न देखते हुए अपने अविनाशी स्ववूत को ही देखते हैं जो आग्रह करता है उस उर्ख का चित विरुद्ध कहा है आत्मा में रमन करने बाले धीर पुरुष्ट का चित को सदैव स्वाहादी को उपसे धिरुद्ध ही रहता है कोई पदार्त की सत्ता की भावना करता है और कोई पदार्तों की असत्ता की ज्ञानी तो भाव अभाव दोदोखी ही भावना को छोड़कर निश्चिंद रहता है बुद्धी ही न पुरुषप अज्ञान वश अपने शुद्ध अद्विटीय स्वरूप का ज्ञान तो प्राक्त करते नहीं पर केवर भावना करते हैं मुक्षू पुरुषप की बुद्धी कुछ आश्रय कहन किये बिना नहीं रहती मुक्त पुरुषप की बुद्धी तो सबप्रकार से जिश्खाम और निराश्रय ही रहती है अज्ञानी पूश विशय पुद्धी मतवाले हातियों को नेक कर भजब्रीक हो जाते हैं और शरण के गिए तुरंत निरोध और एकागरता की सित्ती के गिए जटपट चित्त की गुफा में बुस जाते हैं कामना रहित ज्ञानी सीहा हैं उसी देखते ही विशय पुद्धी मतवाले हाती चुपचाम भाग जाते हैं उनकी एक नहीं चलती उल्टी में तरदह से खुशाम दगर के सेवा करते हैं शंका रहित ज्ञानी पुरुषक मुक्ती के साधनों का भ्यास नहीं करता हैं महत्व देखते सुनते छुणते सुंधते भोगते हुए भी आनन्द में भगन रहता हैं शुद्ध गुद्धी पुरुषक वस्तुतत्व के एवल सुनने मात्र से आप्पता रहित हो जाता हैं फिर आचार अनाचान या उदासीनता पर उसके जोश्टी नहीं जाती हैं स्वभाव में इस्तितर ज्यानी शुबहो या शुबहो जो जब करने के लिए सामने आ जाता है तब वह उसे बालग की जेष्टा के समान सरलता से करडालता हैं स्वतंत्रता से ही सुख की प्राप्ति होती हैं सुतंत्रता से ही परमपद मिलता है जब साधक अपने आपको अकरता और अभुपता निश्चय कर लेता है तब उसके चित्त की सरी वृत्तियां खीन हो जाती है धीरपुरुष की स्वाभा लिक्स्तिती की छोग युक्त होने पर भी स्रेष्ट है पर जिसकी चित्तम्याने का इच्छाय मरी है उस अज्ञाने पुरुष पर बनावटी शान्ती शोगा नहीं पाती धीरपुरुष बड़े भोगों में आनन्द करते है और परवदों की गहम गुफाओं में भी निपास करते है पर बेक कल्पना गंदन और बुधिगी उरुधियों से मुक्त होते है धीरपुरुष शास्त्रग्य, ब्रामन, देवता, पीर्त, स्प्री, राजा और प्रीयकों देखकर उनका स्वागत करता है पर उसके रुधय में कोई कामना नहीं होती सेवक, पुत्र, स्त्री, नाती और सगोत्र द्वारा हसे उवे जाने पर भी दिकारने पर भी योगी के जित्त में थोड़ा सा विकार ही उपन्न नहीं होता लोग एक दुष्टी से प्रसन दिखने पर वह प्रसन नहीं होता और दुखी दिखने पर दुखी नहीं होता उसकी उस आश्चर्य मयदशा को उसके समान लोग ही जान सकते हैं कर्तव्य बुद्धी का नाम ही संसान है विद्वान लोग उस कर्तव्यता को नहीं देगते क्योंकि उनकी बुद्धी शुन्याकार निराकार निर्विकार और निरामय होती हैं अज्यानी पुरुषक कुछ न करते हुए भी खोवशक सदा दग्रही रहता है योगी पुरुषक बहुत से काल्य करता हुआ भी शान्त रहता है शांत बुख्तिवाला पुरुषग सुख से बैटता है, सुख से सोता है, सुख से आता जाता है, सुख से बोनता है और सुख से ही खाता है जो बड़े सरोवर के समान शान्त है और लोकी का आच रणगर पे हुए जिसको अन्य लोगों के समान दुख नहीं होता वह दुख रहित व्यारी शोवित होता है मूढमे निवरुत्ति से भी प्रवुत्ति उपट्न हो जाती है और धीर पुरुष की प्रवुत्ति भी निवरुत्ति के समान फलदाई गी है अज्यानी पुरुष प्रायहां गुरुह आधी पतार्थों से वैरांत्रता दिखाई दे पाहें पर जिसका देख अविमान नश्व हो चता है उसके लिए कहा राग और कहा विराग अज्यानी की दुष्टी सदा भाव या भाव में लगी रहती है पर धीर पुरुष तो दुष्यकों देखते रहने पर भी आत्मस रूप को देखने के कारण कुछ नहीं देखता जो धीर पुरुष सरी कारियों में एक बादक की समान विष्टाम भाव से दुनाहार करता है वह शुद्ध है और कर्म करने पर भी उससे दिप्त नहीं होता वहाँ आत्मज्यानी धन्या है जो सवी स्थितियों में समान रहता है देखते सुनते छूते सुंगते और खाते पीते भी उसका मनकामना रहिद होता है धीरपूश सदा आगाश के समान निर्विकल्प रहता है उसकी दुर्ष्टी में समसार कहा और उसकी प्रतिती कहा उसकी लिए सांध्य क्या और साधन क्या जिस सन्यासी को अपने अखण स्वरूप में सदा स्वभाविक रूप से समाधी रहती है जो पुर्ण स्वान्द स्वनूप है वही विजई है बहुत तहने से क्यालावत महात्मा पुष्ट भोग और बोख्षब दोनों की इच्छा नहीं करता और सदा सरवत्र राग रहित होता है महत्तत्म से लेकर संपर्ण द्वैत भूप दुष्य जगत नाम मात्र का ही विस्पार है शिद्वोद स्वरूप धीर ने जब उसका भी परित्याग कर दिया फिर भला उसका क्याकवत द्विशेश है यह संपुरण द्रुष्य जगत भ्रम मात्र है यह कुछ नहीं है जैसे निश्चय से युक्त पुरुष्य ब्रुष्य की स्पुर्ती से री रहिद हो जाता है और स्वभाव से ही शान्द हो जाता है जो शुद्ध स्पुरण रूप है जिसे द्रुष्य स्पुर्ण नहीं मारूँ पड़ता उसके लिए विधी क्या वैरान्य क्या त्याग क्या और शान्दी धी क्या जो अनंद रूप से स्वयम स्पुरित हो रहा है और प्रक्मती की प्रुदक सत्ता को नहीं देखता है उसके लिए बंदन कहां वोक्ष कहां हर्ष कहां और विशाद कहां बंद्धी के अन्द तक ही संसार है और यह केवल माया का विवर्त है इस तक्त्र को जानने वाला बंदिमान ममता अहंकार और कामना से रहित होकर शोगित होता है जो बुनी संताप से रहिप अपने अविनाशी स्वुरूप को जानता है उसके लिए बिद्या कहां और विश्व कहां अत्वा देह कहां और में मेरा कहां जडबुद्धिवाला यदी मिरोध आरी करमों को छोण देता है तो अगले ख्षण बड़े-बड़े मनोर्थ बनाने और प्रलाप करने लगता है अज्ञाने अत्वका श्रवन करके भी अपनी मूड़ता का त्याग नहीं करता वह बाईयरूप से तो दिस्संकल्प हो जाता है पर उसके अंतरमन में विशयोगी अच्छाब बनी रहती है ज्ञान से जिसका कर्म बंधन नश्ट हो गया है वह लोग्य रूप से कर्म करता रहे तो भी उसके कुछ करने या कहने का अवसर नहीं रहता क्योंकि वह वकरता और अवकता है जो धीर सवा निर्विकार और भयर ही बहे उसके लिए अंधक्कार कहा प्रकाश कहा और प्याग कहा उसके लिए किसी का अस्तित्व नहीं रहता योगी को धैर्य कहा विवेक कहा और निर्भयता भी कहा उसका सुभाव अनिर्वचनीय है और वह वस्तुता सुभाव रही गहे योगी के लिए न स्वर्ग है न नरक और न जीवन मुक्ती ही इस संबंद में अधिक कहने से क्या लाव है योगी की दुश्टी से कुछ भी नहीं है धीर का चित ऐसे शीतन रहता है जैसे वह मुतसे अरुपूद न लाभ की आशा करता है और न हानी का शोग धीर पूर्ष न संद की स्थुटी करता है और न दुश्ट की निन्दा वह सुक दुख्य में समान स्वयम में दुख्य रहता है वह अपने लिए कोई भी करतव्य नहीं देखता धीर पूर्ष न संसार से द्वेश करता है और न आत्म दर्शट की इच्छा वह अर्ष और शोग से रहित है नो की गुदुष्टी से वह न तो बुत है और न जीवित है जो धीर पूरुष पुत्र स्त्रीयादी के प्रतियासक्ती से रहित होता है विशय की उपलब्धी में उसकी प्रवृत्ती नहीं होती अपने शरीर के लिए भी निश्चत रहता है समय आशाओं से रहित होता है वह सुषोग दो होता है जहां सुर्यास्त कुमा वहां सोलिया जहां इच्छा हुए वहां रह लिया जो सामने आया उसी के अनुसार विवहार गर लिया इस प्रकार धीर सरवत्र संदुष्ट रहता है जो अपने आत्म स्वरूप में विश्राम करते हुए सभी प्रपंचों का नाश कर चुका है उस महात्मा को शरीर रहे अत्वा नश्ट हो जाए ऐसी चिन्दा भी नहीं होती ज्यानी पुरुष्ट संग्रह दरित स्वच्छंद निर्द्वंद्व और संशय रहित होता है वह किसी भाव में आसकता नहीं होता वह तो केवल आनन्द से विहार करता है धीर गुरुष्ट की रुधय ग्रंती खूल जाती है ग्रज और तम नश्ट हो जाते है वह बिट्टी के धेले पत्थर और सोने को समान दृष्टी से देखता है वह तारह करता सुशोबित होता है जो इस दुरुष्य प्रपच्च पर ध्यान नहीं देता आत्म तुरुप्त है जिसके रुधय में जरासी भी कामना नहीं होती ऐसे मुक्तात्मा की तुन्णा किसके साथ की जा सकती है कामना रहित धीर की अतिरिकत ऐसा हो और कोन है जो जानते हुए भी ना जाने देखते हुए भी ना देखे और बोलते हुए भी ना बोले राजा हो या रंक जो कामना रहित है वह ही सुशोपित होता है जिसकी दृष्च बस्तों भी शुवब और अशुवब भी समात्त हो गई है वह निश्कामन योगी निश्कपट सरन और चरित्रवान होता है उसके लिए सुश्चत दता क्या संकोच क्या और दत्व विचाड़ी क्या जो अपने स्वरोप में विश्राम करके दृपत है आशा रही तहे दुख रही तहे वह अपने अंतक करण में जिस आनंग का अनुभव करता है वह कैसे किसी को बताया जा सकता है धीर पुरुष पदपद पर दृपत रहता है वह सूकर भी नहीं सोता वह स्वपन देखकर भी नहीं देखता और जागरत रहने पर भी नहीं जगता धीर पुरुष चिंता वान होने पर भी चिंता रहित होता है इंद्रीय युक्त होने पर भी इंद्रीय रहित होता है बुद्धी युक्त होने पर भी बुद्धी रहित होता है और अहंकार सहित होने पर भी अहंकार रहित होता है धीर पुरुष ना सुखी होता है और ना दुखी ना विरत होता है और ना अनुरत वह ना वनुक्षु है और ना वुक्त वह कुछ नहीं है धीर पुरुष विक्षेब में विक्षिक्त नहीं होता समाधी में समाधिस्त नहीं होता उसकी लोकिक जड़ता में वह जड़ नहीं है और पाडिध्य में पंडित नहीं है धीर पुरुष सवीस्तितियों में अपने स्वरूप देस्तित रहता है करतब्य रहित होने से शांत होता है सदा समाध रहता है विश्णा रहित होने के कारण वह क्या किया और क्या दिन बातों का स्मरण नहीं करता है बंदना करने से बह प्रसंद नहीं होता बिंदा करने से कुरूधित नहीं होता बृत्यू से उद्वेग नहीं करता और जीवन से अभिनन्दन नहीं करता शांत बिद्धी वाला धीर न तो जनस्वोह की ओर दोंडता है और न वन की ओर जहां जिस स्थितीने होता है वहां ही समचित से आसीन रहता है अध्याय 18 वहां समाप्द राजा जनक कहते है तत्व विद्ञान की चिमटी द्वारा विबिन प्रकार के सुझावो रूपी काटों को मेरे द्वारा अंधय के अंतरीक भागों से निकाला गया अपनी महिम्मां में स्थित लिए क्या धर्म है और क्या काम है क्या अर्थ है और क्या विबेत है क्या द्वईत है और क्या अद्वईत है अपनी महिमा में इस्तित मेरे लिए क्या आतीत है और क्या भुष्य है और क्या बरतमा नहीं है क्या देश है और क्या काल है अपनी महिमा में इस्तित मेरे लिए क्या आत्मा है और क्या अनात्मा है तथा क्या शुग और क्या अशुग है, क्या विचार युक्त होना है और क्या निर्विचार होना है अपनी महिमावे इस्तित मेरे लिए क्या सुपन है और क्या सुशुक्ती है तथा क्या जागरण है और क्या तुरी अवस्ता है अथ्वा क्या भया ही है अपनी महिमाने इस्तित मेरे लिये क्या दूर है और क्या पास है तथा क्या बाय है और क्या उंतरीक है क्या स्थूल है और क्या सुक्ष्मा है अपनी महिमा में स्थित मेरे लिए क्या मृत्यु है और क्या जीवन है तथा क्या लोग की कहे और क्या पार लोग की कहे क्या लय है और क्या समाधी है अपनी आत्मा में नित्य स्थित मेरे लिए जीवन के तीन उद्देश निरर्थक है योग परिचर्चा अनावश्यक है और विद्यान कावणन अनावश्यक है अध्याय गुन्यसवा समात्य। अश्टावक्रगीता अध्याय नीसवा। राजा जनक काते है मेरे निश्कलंक स्वरूप में पाच महाभूत कहा है या शरील कहा है और हिंद्रिया या मन कहा है शुन्य कहा है और निराशा कहा है सदा सभी प्रकार के बंदों से रहित बेरें ये क्या शास्त्र है और क्या आत्म ज्ञान पत्वा क्या विशय रहित मन नहीं है क्या प्रसंदता है या क्या संदोश है क्या विद्या है या क्या अविद्या क्या मैं है या क्या मेरा है और क्या मेरा है और क्या बंदन है और क्या मुक्ष है या स्वनूप का क्या लक्षन है क्या प्रद्ध कर्म है और क्या जीवन मुट्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत् अपने अद्वया यानि दुसरे से रहितत स्वरूब में स्थिधक मेरे लिए क्या सञ्सार है और क्या मुक्थी की इच्छा कौण योगी है और कौण ग्यानी कौण बंदन में है और कौं मुक्थ अपने अद्वय स्वरूप में इस्तिकत देरे लिए क्या सुरुष्टी है और क्या प्रलयक, क्या साथ्य है और क्या साधक, कौन साधक है और क्या सिद्धी है विशुद्ध मुझ में कौन ग्याता है और क्या प्रमान है क्या गेय यहे और क्या ग्यान क्या स्वल्प है और क्या सर्व है सदा निश्क्रीय मुझ में क्या अन्यमनस्कता है और क्या एकांगरता क्या विवेक है और क्या विवेक हीनता क्या हर्ष है और क्या विशाद सदा विचार रहित मेरे लिए क्या संसार है और क्या प्रमार्थ क्या शुक है और क्या दुख सदा विशुद्ध मेरे लिए क्या माया है और क्या संसार क्या प्रीती है और क्या विरती क्या जीव है और क्या वह प्रम अचल, विभान रहिता, और सदास्वयम में स्थितमीरी ने योग.com for more information.